पुनः हाँ, Bills of Exchange का ड्यू डेट देख लिया था, याद आ रहा है सभी को? आज पहले उसके कुछ एम सी क्यू सॉल्व करें हम लोग, पक्का? ओके। आ जाओ आ जाओ, ध्यान दो। चल देख रहे बेटा, दिख रहा है सभी को? आ जाओ, ध्यान देना। डन, आ जाओ। यस बेटा, वंश होगा होगा, क्वेश्चन भी होगा, सब होगा, है ना? आज बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे सॉल्व। आ जाओ फटाफट से ध्यान देना। क्या बोला यहां पे देख तो बेटा, the person other than original creditor to whom the amount of the bill is made payable is known as. बोलो बेटा, पक्का क्या? आसान भाषा में यहाँ पे पूछा गया था, है ना? ध्यान देना सब लोग। एक बच्चा बोल रहा है कि सर कोई क्वेश्चन सॉल्व करा दो ना, कोई दिक्कत नहीं है, जो हम लोग कर रहे हैं पहले एक बार वो देख ले, फिर नोट्स के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे बेटा, चिंता मत कर, आएगा आएगा जवाब आएगा सभी को, है ना? सारे बच्चों को आया बेटा इसका जवाब? क्या पूछा है मालूम है क्या? जिस किसी पार्टी को बिल का पेमेंट होगा उसको हम लोग क्या बोल देंगे? पे। यस और नो। उसके बाद the payment of the bills of exchange is received, बोलो, the payment of bills of exchange is received by the drawer, by the holder in due course, by the endorsee, by the bank.
अब प्लीज ध्यान देना, Bills of Exchange का पेमेंट किसको मिलता है? सवाल, जवाब पेई को। जवाब क्या है, किसको मिलता है? पेई को। पेई कौन है? जो बिल का होल्डर है ड्यू डेट के दिन। पेई कौन है? जो ड्यू डेट के दिन बिल का होल्डर है। जो बिल को होल्ड करेगा ऑन the due date उसको बिल का पेमेंट मिलेगा। जो बिल को होल्ड करेगा उसको बिल का पेमेंट मिलेगा। तो यहाँ पेई तो दिया नहीं है, लेकिन क्या दिया है? Of due date. Holder in due course मतलब लीगली, सही रास्ते से, इन ड्यू कोर्स उसके पास बिल आया है, उसने किसी के साथ फ्रॉड करके बिल नहीं लिया है, फोर्जर यानी नकली साइन मार के एंडोर्स अपने आप को नहीं किया है। तो जो होल्डर इन ड्यू कोर्स है ऑन the due date उसको पेमेंट मिलेगा। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? पेई। जिसको पेमेंट मिलता है उसको हम लोग क्या बोलेंगे? पेई। और पेई कौन है? जो ड्यू डेट के दिन बिल का मालिक रहेगा, ड्यू डेट के दिन जो बिल का होल्डर रहेगा, वो कहां पे दिया है? सेकेंड ऑप्शन में, राइट। चलो आगे, सिंपल था एकदम। ड्रॉवर क्या करता है? बिल ड्रॉ करता है। हेल्ड टिल मैच्योरिटी है तो ड्रॉवर को पेमेंट मिलेगा। हेल्ड टिल मैच्योरिटी वाली केस है क्या? हेल्ड टिल मैच्योरिटी में बिल किसके पास होता है? ड्रॉवर के पास, बराबर है। क्लियर? बिल्कुल सही जवाब दिया बेटा वंश, तुमने भी। एक बच्चा बोल रहा था सर क्वेश्चन सॉल्व करा दो, और सबसे पहले सही जवाब वही दे रहा है। डन, आ जाओ। Next, retirement of the bill का मतलब क्या होता है? सिंपल है, बिल रिटायर करना मतलब ड्यू डेट के पहले पैसा दे देना। किए क्या हमने रिटायर का मतलब देखा था क्या? प्लीज ध्यान देना, नहीं मालूम है तो एक बार अच्छे से ध्यान दो। बिल ड्यू डेट के पहले पैसा दे देना मतलब बिल को क्या कर देना? रिटायर्ड कर देना। ड्यू डेट के पहले, उसे हम लोग बोलते हैं बिल रिटायर करना। ड्यू डेट ही आपको समझाने के लिए फिफ्टीन सितंबर हम लोग पैसा पहले दे रहे हैं, चाहे कितने भी दिन कितने भी महीने पहले हो। इस सिनारियो को बोलते हैं बिल रिटायर कर देना। नहीं पता होगा तो लिख लो बेटा, बिल रिटायर्ड। बिल रिटायर्ड का मतलब क्या होता है? Payment made before due date. खत्म खत्म, बस इतना ही कॉन्सेप्ट है। बिल रिटायर्ड का सिनोनिम क्या है? Payment made before due date. इसे कहते हैं बिल को रिटायर कर देना। बिल रिटायर कर दिया मतलब ड्यू डेट के पहले पैसा दे दिया।
डन। लिखा सभी ने अपने नोट्स में, ऊपर कहीं भी मार्जिन में या रेगुलर नोट्स में ऊपर नीचे कहीं पे भी लिख करके रखो। Bill retired means bill payment made before due date. आपसे एक छोटा सा सवाल, बिल रिटायर कौन करता है? जिसको बिल का पैसा देना है। किसको बिल का पैसा देना है? ड्रॉई को। किसको बिल का पैसा देना है? ड्रॉई को। तो रिटायर भी कौन करेगा? Drawee. At the time of retirement of bill the acceptor debit, बोलो एक्सेप्टर यानी कौन? ड्रॉई। जिसने बिल एक्सेप्ट किया था वो कौन है? एक्सेप्टर। अब ड्रॉई जब बिल का पेमेंट करता है, ड्रॉई के लिए बिल पेएबल है, बिल पेएबल का पेमेंट करता है तो क्या डेबिट करेगा? बिल पेएबल को। और क्रेडिट किसको करेगा? कैश को। डेबिट किसको करेगा? पेएबल को। क्रेडिट किसको करेगा? कैश को। ड्रॉई बिल का पेमेंट कर, ड्रॉई ने बिल एक्सेप्ट किया किसी पार्टी के लिए तो क्या लिखेगा? Party account debit to bill payable. और जब बिल पेएबल का पेमेंट करेगा तब क्या करेगा? Bill payable account debit to cash. तो वही तो पूछा है किसको डेबिट करेगा? बिल पेएबल को। किसको डेबिट करेगा? बिल पेएबल को। जो भी एक्सेप्टर है, जो भी ड्रॉई है, वो पेमेंट कर समय किसको डेबिट करेगा? पेएबल को। क्रेडिट किसको करेगा? कैश को, क्योंकि कैश जा रही है ना उससे। यस और नो? सब लोग साथ में है ना? बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स हर एक बच्चे का यहाँ पे हुआ है। यस और नो? या तो फेस टू फेस, और जो दो चार बच्चों ने लेट एडमिशन लिया था उनको मैंने बेसिक का पूरा लिंक दिया है। क्या मैं गलत हूँ? क्या किसी बच्चे के पास लिंक नहीं है? ऐसा कोई है जो लेट एडमिशन लेने के बाद भी नहीं मिला? ऐसा कोई मेरा प्यारा बच्चा? पक्का? चलो next. Party to whom party who is ordered, Munna please ध्यान देना। ये इधर वाली बच्ची आज भी नहीं आई ना, वो क्यों क्यों नहीं आए? तो बीमार लोग इंस्टाग्राम पे भी रहते हैं क्या? मेरे को इंस्टाग्राम पे वीडियो दिखा, किसने दिखाया मेरे को यहाँ पे? मतलब कौन है रे यहाँ पे, किसके फोन में देखा मैंने कल? इंस्टाग्राम पे रीले बना रहे, फिर कहाँ से बीमार है? Party who is ordered to pay, मतलब समझ रहे हो तुम, दीदी को पास भी होना है और दीदी को क्लास भी नहीं आना है, ऐसा कैसे चलेगा दीदी? हाँ, party who is ordered to pay the amount is known as, बोलो बेटा, party who is ordered जिसको हमने ऑर्डर दिया है, जिसको ऑर्डर दिया है, ऑर्डर्ड ईडी, जिसको हमने ऑर्डर दिया। मान लो राम ने शाम को ऑर्डर दिया, तो यहाँ पे पार्टी टू the order या पार्टी टू वुम ऑर्डर है ना गिवन, वो कौन है? Shyam. So party who is ordered, जिसको हमने ऑर्डर दे दिया है वो कौन होता है? ड्रॉई। एंड जो ऑर्डर देने वाला होता है वो कौन है? Drawer. In which of these ways bills of exchange can not be disposed of. नीचे में से बिल डिस्पोज ऑफ करने का कौन सा ऑप्शन नहीं है? डिस्काउंटेड विद बैंक है, देखा था हमने, bill discounted with bank. Retain till maturity ये भी है, held till maturity. Endorsement to the creditors ये भी है। डिस्ट्रॉयड ये कोई तरीका नहीं है, हम जला देंगे उस बिल को, इससे डिस्पोज ऑफ होगा क्या? No. So bill destroyed is not a way to dispose of, yes और नो, एनी बिल, यस और। ये ऐसी कोई केस देखी थी कि हमने डिस्ट्रॉयड की? नो। कहाँ देखी थी बिल डिस्ट्रॉयड की? कोई केस नहीं। Bill receivable book is a part of, बोलो, bill receivable book is a part of journal. कौन सा? जनरल की स्पेशल? कौन सा जनरल? जनरल जर्नल के स्पेशल जर्नल? जनरल जर्नल यानी journal entry book, special journal यानी सब्सिडारी बुक। क्या बात कर रहे हो सर, हमें तो मालूम ही नहीं था, आज पता चला ना, लिख लो। सब्सिडारी बुक ये क्या है? स्पेशल जर्नल है। और बिल रिसीवेबल बुक ये सब्सिडारी बुक है ना, तो most correct answer is special journal. नहीं है तो मैं जर्नल लिख देता हूं। Purchase book special journal, sales book special journal, bill receivable book special journal, yes और नो? चलो आगे। जर्नल एंट्री बुक को जनरल जर्नल भी कहते हैं, या जर्नल प्रॉपर या जनरल जर्नल। सब्सिडारी बुक को special journal.
लिखा बेटा, X sold goods to Y for thirty thousand, half of the amount be received in cash and the balance through a bill receivable. For what amount X should draw a bill? For what amount X should draw a bill? X ने माल बेचा थर्टी सॉरी थर्टी थाउजेंड है ना, थ्री लाख है, थ्री लाख है, थ्री लाख है, ये कॉमा गलत जगह दे दिया। आधा अमाउंट रिसीव हो गया तो आधे अमाउंट का बिल रहेगा। कैसा फालतू क्वेश्चन था रे। हाँ नहीं, ऐसे नहीं आते ये। सिर्फ बीच बीच में आपको धूप के बीच में ठंडी हवा का झोंका कैसे आता है दो सेकंड के लिए, वैसा ही है। तीन लाख का माल बेचा, आधा पैसा आ गया, बचे हुए आधे के लिए बिल रिसीवेबल है, तो बचा आधा कितना, डेढ़ लाख, बरोबर। अभी दिन है मतलब रात नहीं है। तीन लाख में से आधा आ गया मतलब आधा नहीं आया, और जो आधा नहीं आया उसके लिए क्या आया, बिल रिसीवेबल आया। तो कितने का बिल रिसीवेबल आया, डेढ़ लाख। पंद्रह नहीं ना, डेढ़ लाख ना। A person who endorse a bill, endorser, और जिसको बिल हमने एंडोर्स किया, endorsee. At the time of dishonour of the endorsed bill, which one of these account would be credited by the drawee? Drawee कौन सा अकाउंट क्रेडिट करेगा at the time of dishonour? Drawee, drawee, drawer नहीं। बिल डिसऑनर हो गया, जैसे बिल डिसऑनर हो गया, ड्रॉअर ड्रॉई को क्या बोलेगा, तू मेरा फिर से डेटर बन गया। और ड्रॉई ड्रॉअर को बोलेगा हाँ तू मेरा फिर से क्रेडिटर बन गया। तो ड्रॉई क्या बोल रहा है ड्रॉअर को, तू मेरा क्रेडिटर बन गया। तो ड्रॉई किसको क्रेडिट करेगा, ड्रॉअर को। खेल खत्म। सेमी यस और नो। एक बच्चा बोलता है बिल पेएबल को क्रेडिट करेंगे, बिल तो बिल पेएबल तो डिसऑनर हो गया ना, बिल पेएबल को डेबिट करेंगे। एंट्री क्या रहेगा, bill payable account debit to drawer. नहीं समझा कुछ लोगों को, नहीं समझा, सच्ची बोलो। ए ने बी को उधारी में माल बेचा, ए ने बी के ऊपर बिल ड्रॉ किया, बी ने बिल एक्सेप्ट किया, ए के पास बिल रिसीवेबल, बी के लिए बिल पेएबल, इसने बिल एंडोर्स कर दिया सी को। ड्यू डेट के दिन सी गया इसके पास, इसने सी को पैसा नहीं दिया, बिल डिसऑनर हो गया, तो इसकी बिल पेएबल नाम की लायबिलिटी खत्म हो गई क्या?
खत्म हो गई। बिल पेएबल तो अपनी, बिल डिसऑनर हो गया मतलब बिल रिसीवेबल हो पेएबल हो, कैंसिल करना पड़ेगा। और जैसे बिल पेएबल कैंसिल हो गया, अब ये क्रेडिटर किसके पास जाएगा? ए के पास। क्रेडिटर को बिल कहाँ से मिला था? ए से। अब ए को पैसा देना पड़ेगा क्या? यस, ए देगा पैसा सिंस डिसऑनर। लेकिन ए वो पैसा किससे वसूल करेगा? सो बी के लिए ए फिर से क्या बन गया? तो बी क्या लिखेगा उसके बुक में? Bill payable to A. So वही तो पूछा था, ड्रॉई उसके बुक में बिल जब डिसऑनर होता है तो किसको क्रेडिट करता है? ड्रॉवर को। ए कौन है? ड्रॉवर। <coughs> सही है कि नहीं? किसी को डाउट है तो सौगंध है आपको आपके चाहने वाले की। हाँ, डाउट है तो पूछना, बार बार बोल रहा हूँ। सर अगर हमें समझा ही नहीं होगा, हमने इसके पहले के लेक्चर ही एब्सेंट है, हमने देखा ही नहीं इसके पहले का, हाँ तो उस केस में आपको कसम नहीं लगेगी। आप रेगुलर हो, मेंटली प्रेजेंट हो, उसके बाद बावजूद भी आपको नहीं समझ में आ रहा है तो वहाँ मेरी गलती है, वहाँ आपका काम है मुझे पूछना। नहीं तो मैं पहले बता रहा हूँ, प्रोफेशनल कोर्स की एग्जाम है, बुरे तरीके से फेल हो जाओगे और उस दिन माँ बाप तुम्हारे बहुत रोएंगे और मेरे को बद्दुआ देंगे कि कैसा टीचर था। क्योंकि किसी को अपने बच्चे की गलती नहीं दिखती है और बच्चे को भी खुद की गलती नहीं दिखती है। बच्चा पहली गाली मारेगा इंस्टीट्यूट को, दूसरी क्लास को और तीसरी टीचर को। बच्चा अपने आप को सेफ जोन में रखता है, मेरी गलती नहीं थी, मैं तो इन तीनों की वजह से फेल हुआ, ठीक है ना। तो प्लीज़ मैं बता रहा हूँ, डाउट आया वहाँ पूछना है, आप पूछ सकते हो ना। आप वो पीके के आमिर खान नहीं हो, आप बोल सकते हो, आपके पास जबान है। और ना ही मैं पीके का आमिर खान हूँ जो मुझे अंदर की बात समझ में आएगी। आपको बोलना होगा और मैं आपकी बात सुनूंगा। कैसे बोलोगे? सर मुझे डाउट है, ऐसा बोल के देखो और वहां पे मुझे पूछ लेना, शर्माना मत। शर्माए कोई? ठीक है, कोई शर्माएगा नहीं मतलब। आ जाओ। हाँ, नहीं तो होता क्या है, बच्चा आखिरी में फिर मेरे नाम से गाली मारता है, वो मेरे को बहुत बेकार लगता है। इसलिए आज मेरे को परेशान करो, रिजल्ट के बाद मैं परेशानी सहने के मूड में नहीं, मैं पेड़े खाने के मूड में रहता। इसलिए अभी मेरे को परेशान करो, मैं आने वाले तीन महीने तक परेशान होने के लिए तैयार हूँ। लेकिन रिजल्ट वाले दिन मेरे को सिर्फ पेड़ा पसंद है, या गुलाब जामुन या रसगुल्ला, ठीक है। शक्कर वाले पेड़े लाना मत, वो खाता नहीं मैं, कम शक्कर वाले पेड़े लेना। ये बाबा डेयरी है ना यहाँ पे, यहाँ से ले लेना पेड़े। पर वो बाबा डेयरी वाला भी डेंजर है, पाँच बजे के पहले, पाँच मिनट पहले भी गया तो बोलता है हाँ पाँच बजे आना। बोला दादा पाँच बजे के पाँच मिनट है, नहीं पाँच मिनट बाद आओ बोलते फिर, है ना। टशन में धंधा करते ना एकदम।
फेमस है ना
हाँ, इसके वजह से एक बच्चा बोल रहा है इसके पहले वाले में ड्रॉअर क्यों नहीं है? Person who endorses a bill. अच्छा, जो बिल एंडोर्स करता वो पूछा है क्या यहाँ पे? हाँ, तो एक बच्चा बोल रहा है ये एंडोर्सर सही तो है रे मुन्ना, वो बोल रहा है इसका आंसर ड्रॉअर क्यों नहीं आया? ए वाह, जो बिल एंडोर्स करता है हर बार ड्रॉअर नहीं रहेगा। ए ने बिल ड्रॉ किया, ए कौन है? ड्रॉवर। किसके ऊपर बिल ड्रॉ किया? बी पे। ए के पास क्या आ गया? Bill receivable. ए ने वो बिल दिया एक्स को, एक्स ने बिल दिया वाई को। अब बता, एक्स ने वाई को बिल दिया तो अब यहाँ पे एक्स कौन है? ड्रॉवर है। एक्स कौन है? Endorser. So endorser is the correct answer. समझ में आया क्या? हर बार ड्रॉवर एंडोर्स नहीं करता, जो एंडोर्स करता उसे एंडोर्सर बोलते हैं। समझ में आया? प्रिया जयसवानी, एक्स ने बिल दिया वाई को, वाई ने ए ने दिया एक्स को, एक्स ने दिया वाई को, वाई ने दिया जेड को। बता अब इस केस में वाई ड्रॉवर है, है ना? वाई कौन है? Endorser. Hello, next, date on which the payment of the bill is made, due date. Date plus तीन दिन का वो नहीं लिखने, नहीं तो बच्चे बोलते हैं date plus three days. No no, due date क्या बोलेंगे उसको? ये थ्री डेज कौन से है? ऐसा कहाँ लिखा है ग्रेस? कहाँ लिखा है बता, कहाँ लिख रहा है कि ग्रेस? ग्रेस है? सिर्फ थ्री बोल दिया तो हर बार ग्रेस है क्या? Three days grace. Sir अगर वो लिखा रहता तो थ्री डेज ग्रेस तो भी गलत रहता। ये डेट है या ड्यू डेट है? वो अपना एक्चुअल में क्या है, जो भी अपना मैच्योरिटी डेट आएगा वहां से तीन दिन आगे ना। सो ये गलत आंसर है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। क्या रहेगा? Due date, most appropriate answer. Kuntal draws a bill on Shyam for three thousand. Kuntal endorse it to Ram. Kuntal ने श्याम के ऊपर बिल ड्रॉ किया, कुंतल के पास बिल रिसीवेबल आ गया, वो उसने दे दिया राम को। Ram endorse it to Rahim, Rahim के पास आ गया। बोलो बिल का पेमेंट किसको मिलेगा? Rahim is the payee. If the due date is a public holiday, what will be the due date? Preceding working day. Public का पी, प्रीसीडिंग का पी, सडन हॉलिडे आए तो succeeding, S S. On first August, X draws a bill for thirty days after sight. After sight यानी ड्यूरेशन कहां से काउंट करूं? डेट ऑफ एक्सेप्टेंस से। आफ्टर डेट होता तो डेट ऑफ ड्राइंग से, आफ्टर साइट है तो कहां से काउंट करेंगे?
डेट ऑफ एक्सेप्टेंस क्या, मतलब ये मेरे काम की डेट नहीं है, क्यों? आफ्टर साइट है इसलिए। हाँ, आठ अगस्त से कितने दिन? Thirty days. चलो अगस्त में कितने दिन बचे? रुको, अगस्त होता है इकतीस का, इकतीस में से आठ चले गए, बचे कितने? तेईस। सो अगस्त में तेईस दिन, टोटल कितने थे? थर्टी थर्टी थर्टी। तो और कितने चाहिए? ये सात कहाँ के आ गए? सितंबर। तो इसकी डेट आ जाएगी सेवन सितंबर प्लस तीन दिन का ग्रेस पीरियड, तो क्या आ जाएगा? टेन सितंबर। थारे कुछ अभी जो बच्चा माँ के पेट में है ना, चौथा महीना चल रहा है, वो भी सॉल्व करेगा अगर उसने अच्छे से समझ के रखा होगा तो। अरे इजी पीजी कुछ है इसमें, सिंपल था कि नहीं? पढ़ा है ना हमने already. If the bill draw on third July, forty days payment, बोलो ड्यू डेट क्या रहेगा? बिल कब ड्रॉ किया है? तीन जुलाई, चालीस दिन काउंट करने ना, जुलाई में कितने बचे? रुको रुको रुको, तीन जुलाई, और बिल कौन सा था? अच्छा नॉर्मल वो बिल है, मतलब तीन जुलाई से काउंट करेंगे। जुलाई में कितने दिन बचे? जुलाई है इकतीस का, इकतीस में से तीन चले गए, बचे अट्ठाईस। टोटल कितने चाहिए? चालीस। तो देयरफॉर बैलेंसिंग फिगर कितना आ जाएगा? बाईस। बाईस अगस्त से तीन दिन आगे, बाईस अगस्त से आगे तीन दिन का ग्रेस पीरियड, तेईस चौबीस पच्चीस, बारह चाहिए, बारह से तीन दिन आगे का कितना हो जाएगा? Fifteen August. Since public holiday therefore fourteen August. कुछ था इसमें? ईमानदारी से बोलो। पर आप लिखते क्यों नहीं है? नहीं नहीं, आंसर आंसर नहीं लिख रहे हो आप, सॉल्व करते हो आप। ठीक है, दे दूंगा, पीडीएफ दे दूंगा। कैसा गंदा टॉन्ट मारी ना बच्ची। नहीं नहीं, हाँ मैं भी वही बोल रहा हूँ, आए नहीं चल रहा है। अरे मैं कोई दिन ऐसी रात नहीं जाती ढाई तीन के पहले सो नहीं रहा हूँ, बस आपकी नोट्स पे काम चल रहा है, हो जाएगा फुल एंड फाइनल, बस फाइनल स्टेज पे ही है। इनफैक्ट मैंने एक ही नहीं, उसमें का एक पार्ट दे भी दिया है प्रिंट, इसको आकाश को दे भी दिया है। अभी कैसा है कि सर का बोलना आ रहा है कि दोनों एक साथ ही प्रिंट करते करके, क्योंकि कि नहीं यहाँ वाले बच्चों को तो दे देंगे दो बार, कुरियर वाले बच्चों को दो कुरियर जाएंगे, यानी कुरियर की कॉस्ट एग्जैक्ट डबल हो जाएगी, उनको दो बार कुरियर करना पड़ेगा ना, दो पार्ट दिए तो तो कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा इस कारण से। चलो आगे। सर पब्लिक हॉलीडे तो क्वेश्चन में नहीं दिया है। <laughs> हम उस देश के वासी है जिस देश में गंगा बहती है। हाँ बेटा, पंद्रह अगस्त को पब्लिक हॉलिडे है, बचपन से छुट्टे तो बहुत मारी रे स्कूल में तूने, याद नहीं है पंद्रह अगस्त को हॉलिडे? किस देश का वासी है तू विशाल? ये बोला नहीं रहेगा कि पंद्रह अगस्त को पब्लिक हॉलिडे है, छब्बीस जनवरी को पब्लिक हॉलिडे है और दो अक्टूबर को गांधी जयंती है, ये बोला नहीं रहेगा। ये तीन हॉलिडे आपको पता होनी चाहिए। आ जाओ, डन। चलो इतना कह के मैं मेरे आज के छोटू से प्यारे से दो शब्द समाप्त कर रहा हूँ, है ना। थोड़ा सा एक दो दिन आपको एनर्जी डल दिखेगी, फिर से हम लोग हमारे पुराने फॉर्म में आ जाएंगे एक से दो दिन। चलो okay Vishal, thank you very much यार, love you all, take care, bye bye bye.